दोस्तो आज की इस वीडियो में बॉलियूट से जुड़े कुछ ऐसे फैक्ट जानने वाले है जो जानके आपको भी एरनी होगी तो सबसे पहले चैनल को लाइक कर दीजे और सब्सक्राइब कर दीजे फैक्ट नमबर वन रजनी कांग फिल्मों में आने से पहले बस कंडेक्टर कुली और पेंटर का काम करते थे लेकिन उनकी स्टाइल को देखकर उने फिल्मों में आने काम होका दिया गया Fact No. 2 सल्मान कान अपने पुराने कपने जल्दी नहीं फेकते हैं उन्हें अभी भी 10 साल पुराने जिन्स और पुराने जूते पहनते हुए दिखे जाते हैं Fact No. 3 राज कपुर की फिल्म मेरा नाम जोकर पहली ऐसी फिल्म थी जिसमें एक नहीं दो इंटरवल थे क्योंकि ये फिल्म 4 गंटे 25 मिनिट की थी फैक्ट नमबर 4 2006 में बनी फिल्म विवा भारत की पहली ऐसी फिल्म थी जो इंटरनेट पर भी रिलीज की गई थी और इस फिल्म ने करीब 545 करोड रुपे की कमाई भी करके दी थी फैक्ट नमबर 6 अमिर खान की फिल्म लगान पहली ऐसी फिल्म थी जिसमें सबसे ज़्यादा ब्रिटिश अभिनेता को लिया गया था फैक्ट नमबर 7 बॉल्यूट की जानिवानी अभिनेतरी करीना कपूर ने फिल्म हेरोईन में 130 तरह के अलग-अलग कपड़े पहने थे जिसमें दुनिया के सिर्चक डिजाइनर द्वारा तयार केया गया था फैक्ट नमबर 8 दिलवाले दुलेनिया ले जाएंगे फिल्म बॉल्यूट की सबसे लंबे समग तक चलने वाली मूवी थी और इस मूवी की कमाल की बात यह है कि इस मूवी को करने से पहले शारुकान ने इसकी स्क्रिप तक नहीं देखी थी क्योνकि ये फिल्म उनके दोस आधिते चोप्रा की पहली फिल्म थी फैक्ट नमबर 9 वैसे तो दीदार अक्षे कुमार की पहली फिल्म थी लेकिन प्रोडक्शन में इसच़्ू के करन इस फिल्म को रिलीज डेट बढ़ा दी गई और जो अक्षे कुमार की पहली फीमा है रिलीज हुई उसका नाम सोगन था फैक्ट नमबर तेन ख्रेम राजा हिंदुस्तानी एक गान्या है तेरे इश्कम में नाचेंगे इस गाने की शूटिंग के लिए उन्होंने असली में शराब पी थी क्योंकि उनका गाने में शराबी का किर्दा नहीं बना था